एक समय हर जीने लियो मानुश अवतार दे सुख देव सज्जन को हरे धरा का भार सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम ऐसे जन्म प्रभु कई लिये हैं सुन्दर सुखद काम किये हैं समय समय तभुले अवतार खेले खेल वो कई प्रकार तब तब कथा मुनियों ने गाई पावन प्रसंगों से वो सजाई भांति भांति वर्नन है करते सुनके विवे की नच रज धरते हर अनन्त हर कथा अनन्त संत समाज कई विधि कहता राम का वर्नन सब को सुहाए कोटी समय में गाया न जाए कहा प्रसंग ये जो है भावानी प्रभु माया मोह संत मुन ज्यानी शर नागति हित प्रभु है करते सेवा सुलव और दुख हरते सुर नर्मुनि प्रभु माया से बच न सके है कोई वो प्रभु में जो ध्यान मगन उनका भज नहीं हो ए सियापति राम जे जे राम मेरे प्रभु राम जे जे राम सुनो वजाह दूजा अवतारा कहूं कथा वो में विस्तारा जिस कारण प्रभु ब्रह्म अरूपा पने अवध उरिके वो भूपा पन में प्रभु को फिरते देखा संग भाई और मुन का भेशा देख चरित तुमून का भवानी सतीतन में भी हुई बौरानी छाएं मिटी नहीं वो तुमारी सुनो चरित वो भ्रम हरहारी कीनी लीला उस अवतार कहूं मैं अपनी मती अनुसार कथा सुनी शंकर ने सुनाई सकुचियुमा प्रेम से मुसकाई करने लगे शिव शंभु बखान किस कारण आए भगवान सब कहूं वो है मुनीश्वर सुन लो ध्यान लगाए राम कथा कल युग में मंगल कर पाप मिटाए सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम स्वायम भुव मनुवैशत रूपा जिन से बनी नर्शिष्टी अनूपा धर्म आचरण इनके भाते ये मर्याद आवेद हैं गाते उतान पाद राजा सुत उनका भरी भगत सुत है ध्रुव जिनका प्रियवरत सुत उनका है छोटा वे पुराणों में यश होता देवो हूति पुनी उनकी कुमारी मुन करदम की प्रियवो नारी आदि देव प्रभुदीन दयाला गर्भ रखा था कपिलि कृपाला सांक शास्त्र को प्रकट बखाना तत्व विचार निपुन भगवाना मुनी राज सुख बहुत लिया है प्रभु आज्या का पालन किया है घर रहते आया बुढ़ा पा कुछ भी नग्यान हुआ सबसे बड़ा दुख बस यही यूँ ही जन्म गया सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम सुत को जब रन राज दिया था त्रिया संगवन गमन किया था तीतने मिशारन विख्याता आति पावन साधक सिधिदाता सिद मुनी जह रहता समाजा चले वहां हरशित मनु राजा शोभित लगे चलते मन धारा भक्ति ग्यान जैसे तन धारा नदी गौमती के पहुचे तीर हरशित तो हो नहाए निर्मल नीर सिद मुनी ज्यानी यहां आए बड़े रिशी सब को थे भाए जहां जहां तीरत ते सुहाने मुनी लगे सब उने कराने वस्त्र मुनी से धारन करते नित्य पुरान संतों से सुनते द्वादस अच्छर मंत्र का उनोंने जाप करा वासुदेव चरन कमलों में अपना ध्यान धरा सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम भोज करे फल सबजी कंता सुम्रे ब्रमशी सचदानन्दा हरिका तप करने वो लागे टिके पानी फल मूलते आगे उर में करें बस ये अभिलाशा प्रभु दर्शन करने की आशा निर्गुल अखन्ड अनंत अनादी चिंत ही करें परमारत बादी नेती नेती कहे वेद निरूपा निरूपाधी आनंद अनूपा ब्रह्मा विश्नु शिव भगवाना इनके अनस से आये थे माना पस मैं सेवक के प्रभु होते भक्तों के लिए ही ये तन लेते सत्य है ये वेदों की भाशा होगी पूरी हमारी अभिलाशा जल के सेवन से बरश बीते छे हजार सब्त हजार वर्ष तक पवन बनी आधार सियापती राम जे जे राम मेरे प्रभु राम जे जे राम दस हजार वर्ष पवन त्याग कर दोनों खड़े एक ही फग पर देखा श्वहर तप अपार पासमुनी आए कई बार भातिवरों से उन्हें लुभाए पर वो डिगे से नहीं दिगाए हड़ी दिखे उनके है शरीरा फिर भी ना मानी थी पीरा निजदास प्रभुने उन्हें जाना अनन्य तपस्वी थे उन्हें माना मांगो वर हुई नभ से वानी गंभीर बड़ी अमिरत से सानी मरे को जीवित देती बनाए कान सहर दै तक जो जाए उनके तन सुन्दर थे बनाए मानो अभी हो घर से आए अमरत वानी सुनते ही तन पुल कित हो जाए बोले दंडवत हो मुनि उर्मेन प्रेम समाए सियापति राम जै जै राम मेरे प्रभु राम जै जै राम सुर्तर सुर्धिन दास को लगते ब्रमाहर शिव वन्दन करते सेवा सुलभ और सुख दायक रक्षक तुम जड़ चेतन नायक नाथ अनाथ गर्सने है हम पर तेनावर प्रसन हमें होकर शिव मन में जिस रूप हो बस्ते यतन मुनी जिसको है करते ताक भुसुंडि मन मानस हनसा सगुण निर्गुण कहे वेद प्रशंसा रूप वही वो हमें दिखाओ शर नागत के कष्ट मिटाओ प्रिये वचन राजारानी के लागे जैसे प्रेम रस में हो पागे बस में भगत है कृपा निधान शन में प्रकट हुए भगवान